हुआ है है हलो फ्रेंड आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूट्टू चैनल वर्ल्ड ओफ सर्विस पर तो फ्रेंड मैं आप सभी को बता दू कि जो टॉपिक चल रहा है फिलाल कोडिंग और डिकोडिंग का चल रहा है और इस पर मैं आज ले करके आया हुआ पार्ट थ करने की ज़रत है जो पहतने कलास हम लोग कर चुके हैं तुसे पार्ट वन और पार्ट टू हम लोग देख चुके हैं तो पार्ट वन और पार्ट टू का रिभाइज करेंगे उसके बाद हड़ को स्टार्ट करेंगे ता आप लोग बने रहें और देखते रहें तो प्लस मैं आप सभी को बता दो कि जो टोपिक जो है कोडिंग और डिकोडिंग है कोडिंग और डिकोडिंग और डिकोडिंग एंड को दिकोडिंग पार्ट थ्फण तो कैसे पहले करेंगा heels ुसके जोंकर कि एसे लेकर और यह भी देख चुके थे किसका ओल्टा कॉंसलेटर होता है तुसका रिभाइच करेंगे हम लोग चल से क्विक्ली तो ए बी सी डी ए यह जो है एक नूमर में आता है बी दो नूमर में आता है से तीन नूमर में आता है डी चाल नूमर में आता है यह पाच नूमर में आता है एफ शोर नूमर में आता है जी सात नूमर में आता है है येच आंत मुल्म्म्म आता हा आया जैड़ नम्म्म्म्म्मास्रत के यहारा प्यूतर यहाद यहादि यहीन थे अधेौन यहां देख चुके थे उसके बाद इसका उल्टा भी हम लोग को पता है और पहले भी देख चुके है यदि नहीं देख होंगे तो आप लोग जाईए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल दाएगा पार्ट ओन और टुका तब लोग ओन टुको देख सकते हैं और उसको याद कर सकते हैं तो आई अभी हम लगविकली रिभाइज करता है कि इसका उल्टा क्या होता है तो एक उल्टा जेड होता है बी का उल्टा वाई होता है सी का उल होता है यह कंग सब्सक्राइब भाधन को होता है है की होता है कते उल्दी होता है यह को होता है शूश पहले भी देख चुके है और आई हो आप से पसुझे आ रहा होगा तो चलते हैं आगे की और यह तक हम लोग देख चुके थे उसके बाद अगला जो टोपिक है यानि कि इसी में इसमें हम लोग देख चुके थे कि कौन सालेटर बायास से कितने नुबर पर आता है तो जिससे हम लोग देख लेते हैं कि सुटार की किस्पर देखे थे कि तो कल देखे हुए थे कि अंगरेजी और नमाला में आपके बाये से तर्फ हो अक्षर कौन सा था यानि कि बाये से बताना था कि तर्फ हो और जाते हैं तो यह बाइब है है और इधर से यह जाते हैं तो यह दाय है तो बाय चोशा गया है कि आपके पाइस से कौन सा है तो कल ही सब पूसन लोग कर चुके थे कि यह 50 कौन सा तो 23 मुंद्ध नंतर है कि डवलु आता है डाम लूज इसका राइट एंसर हो जाएगा आज हम लोग दाय से देखेंगे कि डाय से कितने नवर पर आता है तो आए आगे हम लोग चलते हैं अगले कॉंसेप्ट की और तो फ्रेंड आप सभी को बता दू कि पहला जो किसन है पहला कोचन है कि दाय से ब्रहावाँ लेटर कौन सा होगा यानि कि बताना है कि आपके दाय से बरहावा अक्षर कौन सा होगा बताना है कि आपके दाये से ब्रहाम आक्षर कौन सा होगा है यह लोग अगर लिखते हैं यह से लेकर के जड़ तक तो ए बी सी डी ए एफ जी एच आई जे के ल म एन ओ पी क्यू आर एस टी यू भी डावलू एक्स वाई जेड तरीस वजार हम लोग लिख लेंगे आपके दाये से ब्रहाम आक्षर कौन सा होगा आप लोगो बैसिक बता रहें इसलिए इतना लिखना पर दाये ने तो डायेक भी निकाल सकते हैं यहां पर है कि आपके दाये से ब्रहाम आक्षर कौन सा होगा तो दाये से ब्रहाम का मतलब हो गया के दर से लोग देखेंगे एक लेकिन अगर ट्रिक से जानना जाते हैं तो ट्रिक भी अपलाई कर सकते हैं लोग बता सकते हैं कि आपके दाय से ब्रहाम आक्षर कौन सा होगा इसके लिए हम लोग जानते हैं कि जो विप्रीद का जो योग है वह सताइस होता है तो सताइस में से इसको हम लोग मैनस कर लेंगे से तो एक हो जाएगाया याणि कि पन्तरा पंदरा में क्या आता है तो इस का सते हैं वह जाएत। इस परकार हम लोग बना सकते हैं और तो घर लेट से निकलता है जो जितना में में आता है उतना ही अक्षर में होगा जैसे कि अगर 22 से पुछ लिया बाइस वहां तो बाइस जो है भी हो जागा राइट एंसर उसका लेकिन अगर पुछ लेकि दायां से ब्रहामा कौन सा है दायां से सत्रहामा कौन सा है तो हमेशा 27 में से हम लोग माइनस कर लेंगे जितना उतना उसके बाद जो अक्षर बत जाएगा उसका राइट एंसर हो जाएगा जैसे हैं कि आपके दाया से ब्रहामा अक्षर कौन सा होगा तो हम लोग 27 में से मैनस 12 कर लिए तो 15 आ गया 15 में वह बाद है तो इसका राइट एंसर हो जाएगा उसी परकार से कुछ भी पुछा से धायेगा तो हम लोग किसी का चल यज़ा सकते हैं त 백श बीना लिख है बस याद होना चाहिए का हम लोग-सक मीर्स करते हैं जैसे अगला कमचन लो जानते हैं कि हमेंषा जो है गरेंचे 17% सब्सक्राएं के लिए 27 में इंस करते हैं यहाता है दस में जो आ रहा होगा हो इसका राइट एंसर हो जाएगा तो इस परकार से स्वल्फ करना है आई हो आगया होगा यहीं कॉंसेप्ट था जो की जानना था और भी बनाना चाहते हैं कोशन तो अपना इक्षा कर नसर कितना भी रख सकते हैं यहां पर 17 के जगे में साथ भी रख सकते हैं कि आपके दाएं से साथ वाक्षा कौन सा होगा अगर बाएं से पुछता तो जी हो जाता है लेकिन पुछा है दाएं से कि दाएं से कौन सा होगा तो हम लोग जानते हैं कि 27 माइनस करते हैं जितना दिया हो रहाता है यानि कि साथ कभी मुझे लेता है कि दाये और भाए कभी पूछ लेता है कि दायें rocky और पार पांचवा तो फिर दाये दाय और भाया में दिकत होaty जाता है इसलिए अभी हम लोग सीखेंगे उसका विट्री का देखते हैं किस परकार के कोश्चन इसमें पुछा जाता है जैसे इसमें जो है पुछा जाता है कि अंग्रेजी वर्ण मारला में आपके दाएं से तेरह में अक्षर के दाएं सातवा अक्षर ग्याद किजिए पहला कोश्चन जो है जैसे अभी हम लोग कुछ दिर पहले भी देख रहे थे पहले देखें बाएं से किस परकार से निकलना है दूसरका में देखें कि दाएं से कैसे निकलना है लेकिन अभी जो कोश्चन आएगा वो कोश्चन जो है अभी कि निकलने वाला है यानिवां दोन से तेैसे हरा करके मिला करके पुखे जाए जाए है ं जैसे मैं पहला कॉछन देखते हैं कि सुदक्से हो जाए से पुरुक्रण तेरह वैं है अक्षर के अक्षर के दाएंडाईं समय स्थ दायष लेकिन अहां पुर्द z न पे हैं ओ यह दिए ज्लिएल्स अलेगेन पिन दायष है उन küçलाएंटी टरेये यह द दा आईन सिर दाति है लोगतू दाय आ गया है और कभी कभी दाय भाय भी आज सकता है इसलिए इस कॉंसेप्ट को जानना बहुत जरूरी हो जाता है तो हम लोग देख लेता है कहिंगे जी वर्णमाला में दाएं से तेरा हमें अक्षर के दाएं सातवाक्षर कौन सा होगा अगर कभी ही राइट और राइट अगर पुछ ले तो हमेशा माइनस होगा इस कॉंसेप्ट को याद रखना है कि यदि दाएं यहीं यहां पुछ ले यहां यहां दाय है और यहां दाय है यहां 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 यहा लेप्ट तो यहां पर हो जागा पुलास यहां उसको जोड़ना पड़ेगा और यहां पर ही जुड़ी जाएगा बस यहीं कंसेप्ट है अगर यहां दिमाग पर है तो ज्यादा लोट देने के जरूरत नहीं है अराम से कोशन को कर सकते हैं कि अगर राइट राइट आजाए यहां राइट है यहां राइट है तो माइनस होगा यहां लेफ्ट है यहां लेफ्ट है तो माइनस होगा और अगर डिफ्रेंट आजाए यहां लेफ्ट राइट प्लस और लेफ्ट राइट प्लस और लेफ्ट राइट प्लस अगर दूनों में से कुछ भी हो तो हमेशा प कि यानि की एच चीज याद रखना होगा कि सेम कंडिशन हो यानि कि सेम पूछा जाए जैसे कि यहां पर है पूछा गया है दाए दाएं तो यह जो है आर यानि कि होगा माइनस हो जाएगा तो अंग्रीजी वर्णवाला में कि लाना के दाए से तिरा हो यहां दाएं का मतलगा है जाइट कितना एक्षर कितना सथ है कि 7 गए 7 कर लेंगे कुछicia 2 तुप्धिना कि जो है एक एस गजए ए्वज से खेस wil दोगे तरह हैं और और समझाard über एफ कितने में आता है सिक्स में आता है तो एफ इसका राइट एंसर हो जाएगा तो इस फरकार से क्यूशन को बनाना है अगले किशन के अगले किशन की हम लोग चलते हैं तो देखते हैं अगला किशन किस फरकार से है अगला किस्चन है अगला किस्चन है अगला किस्चन है अंग्रेजी वर्नवाला में आपके बाएं से साथ हुआ है अंग्रेजी वर्नवाला में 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 आपके बा कि बाये से साथ वे अक्षर के अक्षर के अच्छर के अच्छर के अच्छर के अधाएं तिरहां अच्छर कोन है कि अच्छर कोन है तो यहां पर केसे अधाल में आपके बाये से शाथ वा यहने कि लेट से साथ वा अक्षर के अधाएं यहां पर दिखाई ते अगर लेट ऑव राइट यहनिकी डिफ्रेंस है इसलिए यहां पर प्लस हो जागा तो तेरा उसाथ कितना हो जागा 20 हो जाएगा और 20 में का आता है 20 में टी आता है टी 20 से याद कराया थे तो इस परकार जो है अराम से निकाल सकते हैं तो फ्रेंड आई होप आप सोही को यह वीडियो अच्छा लगा होगा और आज के लिए वीडियो को यहीं पर स्माप्त करते हैं जय हिंद्ध जय भारत वंदे माज़न है अ कि कि अपार मां में पर आप सकते बीडियों जय हो को